घटनाक्रम में आज जिला जज महोदय खुद गए, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश ने इस घटना को भयावह बताया। क्या कुछ राजनीतिक, सामाजिक और सरकारी तौर पर चल रहा है?
देखिए, वाकई में आज देश की न्यायपालिका ने हर देशवासी का विश्वास बहुत मजबूत किया जब जिला जज अपने सीजीएम के साथ पीड़ित पीड़िता के घर गए।
नहीं आ रही आवाज़, फिर कट रही।
ये अपने आप में बहुत बड़ा इतिहास होगा और आने वाले वक्त के लिए एक नज़ीर बनेगा। हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था में न्यायपालिका की जो सर्वोच्चता है आज उसने फिर साबित किया है। ब्रजेश जी, ये बात सही है कि जो हमारे समाज में बेटियों को रक्षा न कर पाए ऐसी सरकार को लोग तमाम सारी बातें कहते हैं। हमारी बेटियों पर गिद्ध निगाह रखने वाले, गिद्ध की तरह उनको नोचने वाले लोगों को कड़ी सजा मिलनी चाहिए,
और मरने के बाद भी नोचने वाली एक नई कम्युनिटी खड़ी हो गई है,
जो उन्हें रात में जलाने का भी समर्थन करती है। इस तरह के अगर लोग हैं कि हमारे समाज में अविवाहित लोगों को वैसे भी नहीं जलाया जाता और उन्हें किसी को रात में जलाया जाता है, तो उस पर सवाल तमाम सारे खड़े होते हैं। उसके इतर जो लोग वहां जाना चाहते हैं उन पर लाठियां बरसाई जा रही हैं, उनसे भद्रता की जा रही है। फिर वो चाहे जयंत चौधरी जैसा नेता हो या राहुल गांधी या प्रियंका गांधी हो
या फिर संजय सिंह पर
या संजय सिंह हो, उन जिनके ऊपर स्याही फेंकी जा रही है, जिनको जिनको ये अपमानित करने की कोशिश हो रही है।
जी,
UTTAR PRADESH में क्या बीजेपी कभी विपक्ष में नहीं जाएगी? और अगर अब बीजेपी विपक्ष में जाएगी तो क्या वो इस तरह की धक्का मुक्की बर्दाश्त कर पाएगी अपने नेताओं के साथ, अपने नेताओं के ऊपर स्याही फेंकने की मामले में,
और लाठी चलवाने,
लाठी खाने में? ये सब आज ओपी सिंह को ये बताना होगा कि हम इसके लिए तैयार हैं, क्योंकि किसी पर उतना जुल्म करो जितना खुद सह सको, उससे ज्यादा <laughs> उससे ज्यादा अगर ब्रजेश जी, हमारे यहाँ तो ये लोग बड़े धार्मिक लोग हैं ना, बीजेपी तो बड़ा मंदिर मस्जिद राम और सबका नाम लेती है।
ये कह के चिंता में डाल रहे हो ओपी सिंह को। हम्म हम्म <coughs> जी।
हमारे यहाँ तो भजन है कि जगत, इस जगत में कोई परमानेंट नहीं है, और तेल चमेली चंदन साबुन चाहे लगा लो सेंट, और जगत में कोई नहीं है परमानेंट।
हम्म।
और राष्ट्रपति जनरल कर्नल और चाहे हो लेफ्टिनेंट, और ये सब काल सभी को खा जाएगा, और लग्जरी हो या टेंट, जगत में कोई नहीं है परमानेंट।
सुन लो भाई उमाशंकर पांडे, उमाशंकर पांडे सुन लो, फिर ना कहना।
ये ये सबको सब पर लागू होता है।
हम्म हम्म
लेकिन हमारे लिए सबसे बड़ी बात यह कि इंसाफ की आवाज उठाना।
हम्म।
लोकतंत्र में अगर आप ये आवाज उठा रहे हैं तो आप जिंदा हैं।
अब बहुत बार स्थितियां आती हैं कि भाई निलंबन, एक हमारे साथी ने लिखा सोशल मीडिया पर कि निलंबन के रुमाल से नाक नहीं पूछेगी साहब, अगर आपने तो गमछे से लोकतंत्र का गला पहले ही घोट चुके हैं। अगर इस तरह की बात समाज में आ रही है तो ये बीजेपी को सोचना होगा कि उसने किस रामराज का वादा किया था, उसने बहन बेटियों के सम्मान के लिए कैसी लड़ाई लड़ने का वादा किया था, उसने कैसे भ्रष्टाचार और पारदर्शी रही शासन की बात कही थी।
अच्छा, ये आज कल से एक बात कही जा रही कि कोई इंटरनेशनल प्लॉट सरकार के खिलाफ, मतलब अंतरराष्ट्रीय टाइप का कुछ षड्यंत्र रचा गया था, कुछ है क्या ऐसा? कुछ दम है इसमें?
देखिए विजय जी, बीजेपी की जो समस्या है ये अंतर्राष्ट्रीय साजिश और अंतर्राष्ट्रीय संस्था और ये सब नहीं है, और ये कांग्रेस और विपक्ष नहीं बीजेपी की समस्या। बीजेपी की समस्या ये है कि हिंदुस्तान की जनता जागरूक हो गई है, जनता की जागरूकता इनकी समस्या है। ये चाहते हैं ना कि इनको अनपढ़, कमजोर, नंगा, भूखा, अंधभक्त मिले, ये जो कहा है वही सच माने।
हम्म हम्म।
ये इनकी इनके सामने ये संकट पैदा हो गया है।
तो ये अंतरराष्ट्रीय साजिश कहां से आ गई बेटी के लिए न्याय मांगना? बलात्कारियों के सपोर्टर इसको कह रहे हैं ये अंतरराष्ट्रीय साजिश है। लाश तुमने जलवाई, न्याय तुमने नहीं दिया, गैंग रेप की एफआईआर लिखने में दस दिन तुमने लगाए और कह रहे हो कि अंतरराष्ट्रीय साजिश है।
देखिए गालिब साहब ने लिखा है कि उम्र भर गालिब बस यही भूल करता रहा और धूल चेहरे पे थी आईना साफ करता रहा। तो ये शीशा साफ करने में लगे हैं, अपना चेहरे की धूल साफ न करेंगे, कर ले मौका है।
हम्म
अच्छा ये बताइए कि बलरामपुर में जो कांड हुआ वहां पर पीड़ित अल्पसंख्यक वर्ग से थे, तो वहां पर एनएसए लगाने की बात सरकार ने कही है। हाथरस में ना तो ना तो अभियुक्तों पर अभी तक गैंगस्टर लगा है और ना एनएसए की बात कही गई हाथरस में।
अभियुक्त लोग, हाँ। हम्म और ना घर गिराया गया है।
तो ये जो भेदभाव अंतर दिख रहा है, ये कहते हैं कि बदायूं में ऐसा हुआ था, वहां बाद में घटना झूठी निकली, एक संग एक गुट ये कह रहा है। तो यही बीजेपी तो कपड़ा फाड़ के चिल्ला रही थी कि फांसी पे लटका दिया, पेड़ पे लटका दिया, हम मर जाएंगे, यहीं धरना देंगे, यही यही लोग तो थे।
हम्म
तब तो ये रोड की खातिर इन्होंने उसे खूब भुनाया अखिलेश यादव की सरकार में।
हम्म
आज अपनी सरकार में वो कह रहे हैं कि रेप नहीं हुआ, गला नहीं तोड़ा गया।
और वो बेटी के सम्मान में वाली मंत्री मैडम कहाँ हैं आजकल? उनका कुछ बयान वयान आया नहीं?
उनके लिए जनता चूड़ी खरीद रही है, वक्त आने पे बांटेगी।
ओके।
देखिए
सुनील यादव बांटे न बांटे, जनता ज़रूर बांटेगी।
अब सीबीआई, अब सीबीआई पर और देश की सर्वोच्च अदालत पर सबको यकीन है।
हम्म।
भारत की, भारत की सर्वोच्च व्यवस्था ने, हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने तमाम इन सारे लोगों जनमानस की भावना का आदर करते हुए सुमोटो संज्ञान लिया था।
जी वीरेंद्र जी।
बहुत अच्छा है, बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी, लेकिन UTTAR PRADESH की सरकार को इन अफसरों को बचाने की आदत छोड़नी होगी, क्योंकि ये अफसर सिर्फ अपने स्वार्थ में डूबे होते हैं। सरकार बदनाम होती है तो हो जाए। कोई मुख्यमंत्री ब्रजेश जी नहीं चाहता कि उसके राज में अपराध हो, और योगी जैसे मुख्यमंत्री के लिए ये तो और बड़ा चुनौती है, क्योंकि वो गुंडागर्दी के खिलाफ ही संघर्ष करते थे। वो तो छोटे-छोटे मामलों में जब सांसद थे तो सड़क पर उतर जाते थे अन्याय अत्याचार पर।
हम्म।
आज उनकी सरकार में इतनी आग लगी हुई है, इतना विपक्षियों को लाठियों से पीटा जा रहा है, और आज अधिकारी सब वैसे वैसे बने हैं, वो मौज काटते रहे, वो हेलीकॉप्टर में उड़ रहे हैं। और
संगठन में क्या चर्चा है बीजेपी संगठन के भीतर?
देखिए, UTTAR PRADESH से लेकर दिल्ली तक सरकार की बड़ी किरकिरी हुई है। बीजेपी एक बहुत बड़ा संगठन है, बहुत सारे उदारवादी नेता इसमें हुए, अटल बिहारी जैसे लोग भी हुए जिनको विरोधी भी लोहा मानते थे, लेकिन अहंकार से नहीं, प्यार से। दूसरों को छिद्रान्वेषण करने के बजाय सबको साथ लेकर चलना होगा।
जी।
सरकार खाली एक दल की नहीं होती है। तो ये बीजेपी के सामने UTTAR PRADESH की जनता को समझाने की चुनौती है।
हम्म।
काम सरकार खराब करे, अफसर खराब करे और परेशानी संगठन झेले, ये एकदम सही है।
अब देखो ओपी सिंह को बेचारों को किस हालत में पहुँचा दिया।
ब्रजेश जी, ओपी सिंह भी संगठन के ही आदमी हैं, ये क्या करेंगे?
जी।
देखिए, अगर कंकड़ जो है सड़क पर हो तो जूता पहने रहो तो पैर बच जाता है, लेकिन जब कंकड़ जूता के अंदर आएगा तो एको कदम चलने देगा? तो वो हाल यही है।
जी कंक्लूड करें वीरेंद्र जी।
अब, अब बीजेपी में जब कंकड़ जूता के अंदर आ चुका है सरकार में, तो बीजेपी के लोग कितना खींचेंगे उसको?
हम्म। हम्म।
ओवरहालिंग की जरूरत है, अंदरूनी चुनौतियों से निपटने की जरूरत है। चलिए, आपने हमेशा साहस किया बेटियों को इंसाफ दिलाने के लिए, तमाम सारे धूप छांव देखे। आज इसी धूप छांव पर, इसी साहस पर
नहीं, मैं तो वीरेंद्र जी की प्रशंसा करना चाहूँगा कि वीरेंद्र जी के नेतृत्व में हमारी रिपोर्टिंग टीम ने अद्भुत काम किया है। प्रज्ञा मिश्रा ने जबरदस्त काम किया है, समाज का सच सामने लाकर रखे हैं, उन चेहरों को बेनकाब किया वीरेंद्र जी और उनकी टीम ने। मैं ब-, ये बधाई के पात्र हैं, प्रज्ञा मिश्रा बधाई की पात्र हैं, नरेंद्र बधाई के पात्र हैं, हमारी कैमरा टीम बधाई की पात्र है।
ये
वीरेंद्र जी।
आज ये चार लाइनें मीडिया को समाज के उस हर व्यक्ति को समर्पित है जिसने जीवन का संघर्ष देखा है और जो ये मानता है कि ये लाइनें सही हैं और जीवन में सबके धूप छांव आती है। सरकारों के सामने भी स्थितियां आती हैं और उनको क्रूरता से नहीं, मोहब्बत और प्यार से निपटना चाहिए। हदें शहर से निकली तो गांव-गांव चली और कुछ यादें मेरे संग पांव पांव चली, और सफर जो धूप का किया तो तजुर्बा हुआ कि वो जिंदगी ही क्या जो छांव छांव चली।
बहुत बहुत शुक्रिया बीरेन्द्र जी आपका, बहुत बहुत धन्यवाद। भाई ओपी सिंह, मैं आपका रुख करना चाहता हूं। इस बात को मानने में कोई बुराई है कि इस पूरी घटनाक्रम ने आपकी पार्टी, आपके बीजेपी संगठन की छवि पर दाग लगाया है? सरकार के काम से पार्टी की छवि खराब हुई है, आपको ऐसा प्रतीत होता है?